नमस्कार मैं हूँ रश्मी वात्सियायन सबसे पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर गुजरात विधानसवा चुनाओं में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और ग्रह मंत्री अमित शाहने की अपने मता दिखार का प्रयोग पीम ने की चुनावायोग की सराहना कुढ़नी विधानसवा उपचनाव में मतदान जारी 11 बजे तक 24 प्रतिशत हुआ मतदान मुख्य मंत्री नीतीश कुमार जनता के दर्वार में सुन रहे हैं लोगों की शिकायते मुकामा में पिक अप वैन की चपेट में आने से एक दर्जन से ज्यादा महिनाएं जखनी और अब समचार विस्तार से गुजरात विधानसवा में दूसरे चरण की 93 सीटों पर आज मतदान हो रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद के रानिप में अपने मदातिकार का इस्तेमाल किया वोटिंग करने के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से मतदान करने की अपील की इस अवसर पर उन्होंने चुनाव आयोग की विवस्था की तारीफ की केंद्रिय ग्रिह मंत्री अमित शाह ने अपने बेटे जया शाह और पूरे परिवार के साथ अहमदबाद में नाराणपुरा में वोट डाला ग्यारा बजे तक गुजरात में 19.06 फीस दी वोटिंग की खबर है गुजरात में आज अंतिन चरण में होने वाले मतदान में मोखे मंत्री भूपेंदर पटेल सहित आठ मंत्रियों के कस्मत दाओं पर लगी हुई है सुबह से ही मतदान बोथों पर मतदाताओं की लंबी कतारें देखी जा रही है आजे गुजरात ना बेजार बावीस विजान सबानी चूपी ना बीजात बगकार्न मतदानी और गुजरात से सवार्थीच खुब उच्छापूर्वक गुजरात नी जनता अडी दाइका थी गदू गुजरात नी विकास यातरना समर्खन मा बहुत आप्पा माटे खुब उमर का बेर निकरी जाए कुढ़नी विधान सबाव पुचनाओं के लिए कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच आज वोट डाले जा रहे है मतदाताओं में मतदान के लिए भारी उत्साह देखा जा रहा है विशेश कर महिलाएं मतदान के लिए लंबी लाइनों में अपनी बारी का इंतजार कर रही है सभी बुथों पर सुरक्षा की कड़ी व्यवस्था की गई है 11 बजे तक 24 प्रतिशत मतदान होने की खबर है बुथों पर चुनाव आयोग की तरफ से कोविट गाइड लाइन का पालन किया जा रहा है मतदान के इंद्रों पर वेलनेस सेंटर बनाए गए हैं जहां कोविट का टीका लगाया जा रहा है हमारे समवादाता ने मतदान के इंद्रों का जॉय जा लिया पुडिनी विधान सवा उपनिडवाचन को लेकर सुबस साथ वजे से वोटिंग शुरू है महिलाएं युवा और पुरूस मतदाता काफी संख्या में लाइन में लगकर वोटिंग कर रहे हैं दो भूथ वेलनेस भूथ बनाए गए हैं जहाँ पर मतदाताओं को स्वास्थ परिक्षन भी किया जा रहा है मैं मुझपर पूर से संतोष कुमार टेडी नियूज मोखे मंत्री नीतीश कुमार आज जनता के दर्वार में एक बार फिर से लोगों की शिकायतें सुन रहे हैं सीयम आज ग्रिह विभाग, राजस्व एवं भोमी सुधार विभाग, मदनी शेद विभाग और निगरानी विभाग के साथ ही सामान प्रशासन से जुड़ी शिकायतों की सुनवाई कर रहे हैं जनता दर्वार में आज भी सीमित संख्या में लोगों को बुलाया गया है, कोविट को लेकर अभी सावधानी बढ़ती जा रही है विश्व मृदा दिवस पर आज बामेती में कारिक्रम का आयूजन किया गया राजे सरकार द्वारा इस कारिक्रम का आयूजन कृश्यमंत्री कुमार सर्वजीत ने किया इस अबसे पर कृष्षी मंतरे ने किसानों को मिटी का सनरक्षन कैसे किया जाए इस की जाए जाए जाए। हैं हमारे यूट्यूब चैनल तक महुशने के लिए अपने मुबाइल से स्क्रीन पर दिखाय जा रहा है क्यू आर कोड को स्कैन करें और डीडी बिहार से प्रिसारित होने वाले समाचार देखें इसके अलावा ट्वीटर और फेस्बुक पेज पर भी ताजातरीन समाचार औ प्लब्ध हैं देते हैं अगली खबर मुकामा में पिकप वैन की चपेट में आने से एक दरजन से ज्यादा महिलाएं जखमी हो गई हैं इस घटना से आक्रोशित लोगों ने पिकप वैन को आग लगा दी बाद में मौकाप पर पहुंचे पुलिस ने मामले को शांद कराया प्रत्यक्ष दर्शियों ने बताया कि बारात में सभी महिलाएं रास्ते में पिकप वैन ने महिलाओं को टक कर मार दी हास्ते में घटना से में घहल महिलाओं को मुकामा के स्थानी अस्पताल में भरती कराय गया है गया में नकसल प्रुभावित इलाके की महिलाओं को स्वहर वोजगार देने के लिए प्रश्रिक्षण दिया जा रहा है पंजाब नेशनल बैंक की ओर से आयोजित इस स्यूविर में महिलाओं को ने शुलक में ट्रेनिंग देने के साथ ही खाने और रहने की विवस्था की गई है पेशेक रिपार्ट गया में इन दिनों नकसल प्रभावित इलाके की महिलाओं को आत्म निर्भर होने के लिए प्रश्रिक्षण दिया जा रहा है पंजाब नेशनल बैंक की तरब से इन महिलाओं को सिलाई का मुफ्त में प्रश्रिक्षण दिया जा रहा है इस सम्मंद में जानकारी देते हुए RCT के निदेशक सुनील कुमार ने बताया कि सिलाई सीखने के लिए महिलाओं के दो बैच बनाए गए हैं, इनके रहने खाने के भी निशुल्क विवस्था की गई है और यह जो महिलाएं हैं जो BC सखी का है वो CSP चलाएंगे भिन भिन बैंकों का इन लोगों को मिला हुआ है आये बीफ का जब एक जाम पास करेंगे तो यह अपना CSP चलाएंगे और अपना इंकम जनरेट करेंगे प्रशिक्षण लेने वाली महिलाओं ने PNB RCT की इस पहल का स्वागत किया है वहीं महिला प्रशिक्षक सुमंती देवी ने बताया कि सिलाई सीखने को लेकर बच्चियों और महिलाओं में जुनून है केंड सरकार की तरप से प्रोजेक्ट उन्नती के तहत मन रेगा श्रमिक परिवार की महिलाओं को कौशल विकास का प्रशिक्षण देकर अपने हुनर को आगे बढ़ाने का मौका दिया जाता है जिससे की ये महिलाओं आर्थिक रूप से सशक्त हो सकें गया से प्रेम प्रकाश की रिपोर्ट दूरदर्शन समाचार पटना पटना सिटी के मितन घाट में सूफी हजरत ख्वाजह रुकुनदीन इश्क का दोसो एकतालीसमा सालाना उर्स शुरू किया इस अबसब पर आयजित कारक्रम में महिले समा के साथ ही चादर पोशी की गई खानकाया के गदी नशी सेद शाख ख्वाजह अमीर शाहिद की निगरानी में आयजित उर्स में जायरीन ने चादर पोशी की तथा देश और प्रदेश में शांती और विकास की काम ना की उर्स में शामिल होने के लिए प्रदेश के विभिन जिलों की अतरिक्त पशीम बंगाल और बांगलादेश से भी लोग आय थे और अब तीन मिनट में दस खबरे प्रदान मंत्री नरिन्रमोदी आज गई दिली में भाजपा के राष्ट्री ये पदाधिकारियों की दो दिवस्ती ये बैशक्तों करेंगे संबोधित पाँच राजियों की चेह विधान सभासितों के साथ ही उत्तर प्रदेश के मैन पुरी लोग सभासित के लिए वोटिंग जारी सपानेता दिमपली आदप के अकस्मत दाउं पर जब रन धर्मान तरणा को लेकर सुप्रिम पॉर्ट में सुनवाई आज केंडर ने हलक नामा में कहा है कि जब रन धर्मान तरणा को रोपने के लिए उचित अदम उठाएंगे कुंदापुर में राज़त के राष्ट्रिय अधक्ष लालु पिसाद का आज होगा कि दिनी ट्रांस्प्लांट राज़त के मंत्री और नेताओं ने पटना के शीतला मात्ता मंदिर में किया पुजा खबन विहार के स्कूली बच्चे भी पढ़ेंगे G20 में भारत की अधक्ष दा की कहानी इसके लिए हर स्कूल में होगा विशेश सत्र का आयोजन मुंगेर सदर अस्पताल में कैंसर स्क्रीनिंग की सुगिधा हुई शुरू होमी भावा कैंसर अस्पताल की तरब दे सदर अस्पताल में स्क्रीनिंग सेंटर स्थापित किया जाएगा पच्छुआ हवा के कारण प्रदेश में बढ़ी ठंड राजभानी पटना सहित नोजलों में गिरा तापमान पाँच शहरों में निवनतम तापमान दस दिग्री से नीचे पहुचा ट्रेनी हुई दिलंब नलंदा की निद्भारती का अंडर नाइंटीन महिला क्रिकेट टीम में हुआ चया न साथ दिसंबर को पोने में खेलेंगी मैच सीफा वर्ल्ड कप में इंग्लैंड टीम की सेनेगल पर शांदार जी अब क्वाटर फाइनल में फ्रांस से होगी टकक और बांगला देश दोरे पर टीम इंडिया की खराब शुरुआत तीन बंदे मैचों की सीरीज के पहले मकाबले में बांगला देश ने एक विकेट से दी गरारी शिकत और अंध में मुखे समाचार एक बाफिर से गुचरास विधानसवा चुनाव में प्रधान मंत्री नरेनर मोदी और ग्रह मंत्री अमित शाहने की आपने मता दिकार का प्रयोग पीम ने की चुनाव आयोग की सराहना कुढली विधानसवा उपचुनाव में मतदान जारी 11 बजे तक 24 प्रतिशत हुआ मतदान मुखे मंत्री नीती इशकुमार जनता के दरवार में सुन रहे हैं लोगों की शिकायते और मुकामा में पिक अब वैन की चपेट में आने से एक दरजन से ज्यादा महिलाएं जख्मी इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बिलेटिन्स अमाप्त हुआ दरशकों डेडी नेशनल आप के लिए लेकर आया है स्वराज सीरियल हर रवी बार रात नौ बजे देखे इसका पुना प्रसारण गुरुबार दोपहर एक बजे शनिवार रात नौ बजे और रवी बार सुबह